डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे exercise 16 B को, और इस एक्सरसाइज में जो शेप हमारे पास आएंगी जिसका एरिया हमें फाइंड आउट करना है वो है क्यूबॉइड एंड क्यूब। तो अब ये क्यूबॉइड की शेप है, इस शेप में ये है लेंथ, ये है क्यूबॉइड की लेंथ जिसको हम डिनोट करते हैं एल से, ये है ब्रेथ जिसको हम डिनोट करते हैं बी से, और ये है हाइट जिसको हम डिनोट करते हैं एच से, लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट। अब क्यूबॉइड का टोटल Surface area जिसको हम टी एस ए बोलते हैं, ये क्या होगा? Two into L B length into breadth plus breadth into height plus height into length. तो ये फॉर्मूला है total surface area of cuboid. अब एरिया ऑफ फोर वॉल्स, इन्हीं क्वेश्चंस में हमें पूछा जाएगा कि क्यूबॉइड का जो फोर वॉल्स का एरिया वो क्या है। फोर वॉल्स में आप देखिए, जैसे रूम की फोर वॉल्स हैं तो उसमें जो रूफ यानी छत और फ्लोर ये काउंट नहीं होंगे। तो जब ये काउंट नहीं होंगे तो हम ये हटा देंगे, इसमें से लेंथ और ब्रेथ को हटा दिया जाएगा। तो अब टू इंटू जो ये बच गया है, ये फॉर्मूला किसका हो जाएगा? एरिया ऑफ फोर वॉल्स। और फॉर्मूला क्या अप्लाई करोगे, मैं डायरेक्ट ये लिख रहा हूं, two H into L plus B. ये फॉर्मूला है एरिया ऑफ फोर वॉल्स का ऑफ क्यूबॉइड। अब थर्ड फॉर्मूला इसमें क्या अप्लाई करेंगे, area without lid. Without lid का मीनिंग है कि एक साइड कम हो जाए, या तो रूफ कम हो जाए या फ्लोर। सपोज कीजिए आप कि हम इसको हटा देते हैं, इस क्यूबॉइड की रूफ को हटा देंगे, तब हमारे पास क्या बचेगा, ये चार साइडें बचेंगी और नीचे क्या बचेगा, एक फ्लोर बचेगा। तो अब एरिया विदाउट लिड यानी लिड के प्लेस पे आप समझ सकते हो या तो टॉप या बॉटम, क्यूबॉइड का या टॉप ना हो या क्या ना हो बॉटम। तो हमारे पास क्या हो जाएंगी, फोर साइडें और एक रूफ या फ्लोर में से एक। तो अब इसका जो फॉर्मूला है डायरेक्ट वो क्या है, length into breadth plus area of four walls, ये two H into L plus B. तो ये तो थी बात क्यूबॉइड की जो फॉर्मूले हम अप्लाई करेंगे इस एक्सरसाइज में। अब है नेक्स्ट शेप जो क्या है वो है क्यूब। क्यूब में जो साइडें होंगी वो सेम होंगी, जो इसकी लेंथ ब्रेथ और हाइट है वो सेम साइड की, सेम मेजरमेंट की होंगी। सपोज किया ये ए है, ए सेंटीमीटर या ए मीटर, ए यूनिट की ये साइड है, ऐसे ही ये साइड भी ए यूनिट और ये हाइट भी ये किसकी, ए यूनिट की, तब ये शेप क्या बन जाएगी, क्यूब। तो अब इसका जो टोटल Surface area है, सरफेस कितने हैं इसमें, सिक्स। क्यूब में जो सरफेस होते हैं वो कितने हैं, सिक्स। तो इसका फॉर्मूला क्या है, सिक्स इंटू साइड स्क्वायर।
तो ये फॉर्मूला है हमारा टोटल Surface area या surface area of cube. Second formula area of four walls. तो अब इसकी फोर वॉल्स क्या है, उसकी फोर साइडें। तो इसका जो फॉर्मूला हो जाएगा वो क्या होगा, four into side square. Last है इसमें एरिया विदाउट लिड। मीनिंग क्या है इसका, या तो ये रूफ या फ्लोर ये कम हो जाए, जब एक साइड कम हो जाएगी तो क्यूब में साइडें कितनी बच जाएंगी, फाइव। तो अब इसका जो एरिया विदाउट लिड का जो फॉर्मूला है वो क्या होगा, फाइव इंटू साइड स्क्वायर। तो अब जो ये फॉर्मूले आपकी स्क्रीन पे हैं ये हम यूज करेंगे इस एक्सरसाइज में 16 बी में। अब स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज का सॉल्यूशन। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या फाइंड आउट करना है, find the total surface area of the following cuboids. Shape क्या है क्यूबॉइड की और टोटल Surface area हमें फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्या लर्न होना चाहिए, इसका फॉर्मूला कि टोटल Surface area का फॉर्मूला होता क्या है। ए पार्ट में हमें गिवन क्या है, लेंथ सेवन सेंटीमीटर, जो इसकी ब्रेथ है वो क्या है four centimetre and height given है थ्री सेंटीमीटर। तो अब स्टार्ट करते हैं इसका सॉल्यूशन। स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हमने लेंथ, ब्रेथ और हाइट को लिख लिया है। अब टोटल Surface area, अभी मैंने आपको फॉर्मूला बताया है इसका, two into length into breadth, breadth into height, height into length. तो अब ये फॉर्मूला है total surface area of cuboid. तो अब हमें ये अप्लाई करना है इसमें, तो लेंथ, ब्रेथ और हाइट के प्लेस पे वैल्यू को करते हैं पुट। लेंथ के प्लेस पे सेवन और ब्रेथ के प्लेस पे four plus breadth into height four into three plus height into length, height क्या है थ्री और लेंथ क्या है सेवन, और यूनिट हमारी किस में चली जाएगी स्क्वायर सेंटीमीटर में, क्योंकि हमें एरिया फाइंड आउट करना है तो यूनिट आएगी स्क्वायर में और यूनिट हमारी क्या है सेंटीमीटर। अब seven into four twenty eight plus four into three twelve plus three into seven twenty one. इस ब्रैकेट को जब हम सॉल्व करते हैं, जब इनको हम ऐड करते हैं तो ये आ जाएगा सिक्सटी वन। टू को सिक्सटी वन से मल्टीप्लाई कराओगे तो one twenty two square centimetre. तो ये हमारा एरिया आया है ए पार्ट का। तो आपने अब समझ लिया होगा कि हमें इस फॉर्मूले को कैसे अप्लाई करना है और कैसे हमें फाइंड आउट करना है total surface area of cuboid. तो ऐसी आप देखिए जो B, C and D part है, तीनों पार्ट में लेंथ, ब्रेथ और हाइट गिवन है। तो आप क्या फॉर्मूला अप्लाई करोगे, ये जो टोटल Surface area है क्यूबॉइड का, two into L into B plus B into H plus H into L, ये फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है। और जो बी, सी और डी पार्ट है, ये तीनों पार्ट आप ट्राई करोगे। ऐसे ही आप देखिए जो थर्ड क्वेश्चन है इसका, find the total surface area of cuboid, यही स्टेटमेंट है और गिवन क्या है, लेंथ ब्रेथ एंड हाइट। तो सेम जो थर्ड क्वेश्चन है वो भी आप क्या करोगे, ट्राई, फॉर्मूला यही करना है अप्लाई जो total surface area of cuboid का है। इसमें भी यही फाइंड आउट करना है, total surface area of cuboid, length breadth और हाइट गिवन है। तो आप फर्स्ट क्वेश्चन के ये तीनों पार्ट और थर्ड क्वेश्चन को ट्राई करोगे। अब सेकंड क्वेश्चन की स्टेटमेंट है find the cost of painting a tank of dimension, ये जो डायमेंशंस हमें गिवन है लेंथ ब्रेथ और height at rupees twenty per square metre. अब हमें इसमें पता कैसे चलेगा कि हमें इसका एरिया ही फाइंड आउट करना है, तो उसका रीजन क्या है, यहाँ स्क्वायर मीटर गिवन है, तो स्क्वायर कब आएगा, जब हम क्या फाइंड आउट करेंगे, एरिया। तो इसमें यह पता चल गया है आपको कि हमें इसमें एरिया फाइंड आउट करना है और पेंट कराना है टैंक पे, तो ये कंप्लीट टैंक पे ही पेंट होगा, तो इससे हमें क्या फाइंड आउट करना है, इसका टोटल Surface area. तो आप देखिए, आप लेंथ सपोज किया है इसमें जो गिवन है थ्री मीटर, ब्रेथ इसकी गिवन है टू मीटर और हाइट क्या गिवन है वन पॉइंट फाइव मीटर। तो total surface area of cuboid होता क्या है, ये formula length into breadth plus breadth into height plus height into length. और अब इनके प्लेस पे वैल्यू को पुट करते हैं, लेंथ और ब्रेथ के प्लेस पे three into two plus two into one point five plus one point five into three. अब यहाँ सिक्स आएगा, नेक्स्ट में टू को जब वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करते हो तो आंसर क्या आ जाएगा थ्री, और वन पॉइंट फाइव को जब थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर पॉइंट फाइव। अब जब इस ब्रैकेट को हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ आंसर आ जाएगा thirteen point five, two into thirteen point five twenty seven square metre. ये तो हमारा क्या है, टोटल Surface area. अब हमें कॉस्ट फाइंड आउट करनी है और कॉस्ट का रेट क्या गिवन है, twenty rupees twenty per square metre. तो अब cost of painting, painting the tank in one square metre, ये क्या गिवन है, रुपीज ट्वेंटी। और हमें जो कॉस्ट फाइंड आउट करनी है वो कितने स्क्वायर मीटर के लिए करनी है, ट्वेंटी सेवन स्क्वायर मीटर के लिए। तो अब cost of painting in twenty seven square metre, तो अब ट्वेंटी सेवन के लिए क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन को हम किससे मल्टीप्लाई करा देंगे, ट्वेंटी से।
तो आंसर क्या आ जाएगा रुपीज में 540। तो ये हमारा आंसर है सेकंड क्वेश्चन का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth question, find the surface area of a cubical box whose one side is 80 centimetre. अब Surface area find out करना है, शेप क्या है क्यूब की, तो अब साइड ऑफ क्यूब वो कितनी गिवन है 80 centimetre. Surface area of cube formula होता क्या है 6 इंटू साइड स्क्वायर, ये फॉर्मूला है। अब 6 इंटू साइड के प्लेस पे 80 और यूनिट हमारी सेंटीमीटर में है तो स्क्वायर सेंटीमीटर। तो अब इसको सॉल्व करते हैं, 80 स्क्वायर ये क्या हो जाएगा 6400। जब इसको 6 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 38,400 स्क्वायर सेंटीमीटर। तो ये हमारा हो जाएगा आंसर फोर्थ क्वेश्चन का। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है fifth question, how much cardboard is needed to make a cubical box of 8 centimetre side. ये क्वेश्चन भी सेम है फोर्थ क्वेश्चन के जैसे ही। इसमें आप क्या लिखोगे, साइड ऑफ क्यूब 8 सेंटीमीटर, जो साइड है क्यूब की वो क्या है 8 सेंटीमीटर, और जो Surface area है क्यूब का वो किसके इक्वल 6 इंटू साइड स्क्वायर, तो ये 6 इंटू 8 स्क्वायर। अब 6 इंटू 8 स्क्वायर क्या है 64, जब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो 384 और यूनिट हमारी सेंटीमीटर में है तो स्क्वायर सेंटीमीटर। तो ये दोनों क्वेश्चन ही सेम थे, एक में था 80 और सेकंड में था 8। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है sixth question, a rectangular swimming pool 30 metre long, 20 metre wide and 1.5 metre deep is to be tiled. Swimming pool ये किस शेप में है जिसकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट हमें गिवन है, ये क्यूबॉइड की शेप में है। इसमें टाइलें लगानी है और टाइल की जो मेजरमेंट्स हैं वो क्या है 50 इंटू फिफ्टी। अब ये है हमारी स्क्वायर में, जो टाइल है हमारी वो स्क्वायर में है। How many tiles will be required, हमें ये बताना है कि इस स्विमिंग पूल में कितनी टाइलें लगेंगी। और हिंट क्या गिवन है, there is no roof for the pool. अब स्विमिंग पूल है तो उसमें रूफ नहीं होगी। तो जो मैंने इस वीडियो की स्टार्टिंग में आपको बताया था फॉर्मूला area without lid, वो हम इसमें यूज करने वाले हैं क्योंकि एक साइड इसमें कम है, वो साइड कौन सी है, रूफ। तो अब स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन में हमें लेंथ, ब्रेथ और हाइट गिवन है, एरिया विदाउट रूफ, तो ये एरिया क्या है, length into breadth plus area four wall, ये two H into L plus B, ये फॉर्मूला है एरिया विदाउट रूफ या एरिया विदाउट फ्लोर का। अब इनके प्लेस पे वैल्यूज को पुट करते हैं, Thirty into twenty plus two height के प्लेस पे वन पॉइंट फाइव और length plus breadth thirty plus twenty. Thirty को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई सिक्स हंड्रेड प्लस, जब इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करते हैं टू को वन पॉइंट फाइव से तो आंसर क्या आएगा? थ्री। इन दोनों को जब हम ऐड करते हैं ब्रैकेट में तो फिफ्टी। अब सिक्स हंड्रेड प्लस इनको मल्टीप्लाई करते हैं थ्री और फिफ्टी को तो वन फिफ्टी, तो ये आ गया है सेवन फिफ्टी स्क्वायर सेंटीमीटर। अब, अब हमें एरिया फाइंड आउट करना है टाइल का, और ये जो आया ये सेवन फिफ्टी स्क्वायर मीटर है, सेंटीमीटर नहीं है क्योंकि यूनिट हमारी किसमें है, मीटर में। तो अब टाइल के लिए जो एरिया फाइंड आउट करना है हम क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई, 50 सेंटीमीटर इंटू 50 सेंटीमीटर। जब हम इनको मल्टीप्लाई करते हैं 2500 स्क्वायर सेंटीमीटर, और यूनिट हमारी किसमें है, ये स्क्वायर मीटर में, तो यूनिट तो हमें सेम करनी पड़ेगी। तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे, इस सेंटीमीटर को हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो अब हिंट के लिए मैं आपको बता देता हूं, जैसे 1 मीटर इक्वल टू 100 सेंटीमीटर ये होता है। तो अब यहां से अगर हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी हो सेंटीमीटर की, तो 1 सेंटीमीटर किसके इक्वल होगा, 1 बाय हंड्रेड मीटर। जब सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो 100 से डिवाइड। तो अब ये स्क्वायर में है, मीनिंग क्या है, दोनों साइड हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर। तो इस स्क्वायर को जब हम ओपन करते हैं, नीचे क्या आ जाएगा, वन थाउजेंड, सॉरी टेन थाउजेंड, नीचे क्या आएगा, ten thousand square metre. 1 square centimetre equal to one by ten thousand square metre. तो ये मैंने आपको समझा दिया। अब जो मैं स्टेप इसमें यूज करने वाला हूं कि इस स्क्वायर सेंटीमीटर के प्लेस पे क्या लिखना है, one by ten thousand square metre. तो अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो क्या होगा, 2500 और स्क्वायर सेंटीमीटर के प्लेस पे one by ten thousand square metre. ये कैंसिल आउट, 25 से करोगे तो 4, one by four square metre. ये हमारा एरिया आया है टाइल का, और एरिया विदाउट रूफ ये है 750 स्क्वायर मीटर। अब हमें number of tiles find out करनी है जो इस स्विमिंग पूल में लगेंगी। तो नंबर ऑफ टाइल्स क्या है, area without roof divide by area of each tile. तो ये क्या है, 750 डिवाइड बाय वन बाय फोर। अब इसका रेसिप्रोकल 750 इंटू फोर बाय वन, उसको हम क्या लिख देंगे, 4।
तो इनको जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका क्या आंसर आ जाएगा? थ्री थाउज़ेंड टाइल्स। तो ये हमारा फाइनल आंसर है सिक्स्थ क्वेश्चन का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है seventh question, the total surface area of a cube is 150 square metre, find the length of its side. अब Surface area गिवन है क्यूब का और हमें साइड फाइंड आउट करनी है। तो स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जो हमें टोटल Surface area गिवन है वो है 150 square metre. Total surface area of cube होता क्या है? सिक्स इंटू साइड स्क्वायर, ये फॉर्मूला है, इक्वल टू 150। अब सिक्स मल्टीप्लाई में है लेफ्ट साइड में, तो राइट साइड में हम इसको लिखेंगे डिवाइड में। देयरफॉर जो साइड स्क्वायर है वो किसके इक्वल? 150 बाय सिक्स। सिक्स से जब हम कैंसिल आउट करते हैं तो 25। अब लेफ्ट साइड में साइड स्क्वायर है, राइट साइड में 25, इसको हम स्क्वायर में लिख सकते हैं side square equal to 25 को हम लिख सकते हैं 5 स्क्वायर। अब लेफ्ट और राइट साइड दोनों के बीच में किसका साइन है? इक्वल का, तो ये सेम है, तो साइड की वैल्यू क्या आ जाएगी? 5। देयरफॉर जो साइड है साइड ऑफ क्यूब वो किसके इक्वल है? 5, और यूनिट किसमें है? मीटर में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 5 मीटर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है eighth question, the total surface area of a cuboid of length 6 metre and breadth 5 metre is 126 square metre, find its height. अब इस क्वेश्चन में हमें टोटल Surface area पहले ही गिवन है 126 स्क्वायर मीटर, इसकी लेंथ और ब्रेथ हमें गिवन है, फाइंड आउट हमें इसमें क्या करना है? हाइट को। तो अब स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जो लेंथ है वो 6 मीटर, जो इसकी ब्रेथ है वो क्या है? 5 मीटर। हाइट को हमें फाइंड आउट करना है तो उसको हमने सपोज कर लिया है एक्स मीटर। अब स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जो टोटल Surface area है इस क्यूबॉइड का वो कितना गिवन है? 126 स्क्वायर मीटर। तो अब पहले हम फॉर्मूला राइट करते हैं यहाँ, two into L plus B, L into B plus B into H plus H into L. ये फॉर्मूला है total surface area of cuboid का, और ये किसके इक्वल है? 126 के। अब इनके प्लेस पे वैल्यू को पुट करना है, लेंथ और ब्रेथ के प्लेस पे 6 और 5, 6 इंटू 5 प्लस ब्रेथ है 5 और हाइट को हमने सपोज किया है एक्स, हाइट एक्स है और लेंथ को सपोज किया है 6 इक्वल टू 126।
सिक्स को फाइव से मल्टीप्लाई थर्टी, नेक्स्ट में five into x five x, x को सिक्स के साथ मल्टीप्लाई और अरेंज, अरेंज करके इसको लिखेंगे six x equal to one twenty six. अब इस ब्रैकेट के साथ ये नंबर जो टू है वो है मल्टीप्लाई में, तो इसको अब हम लिखते हैं राइट साइड में, तो ये आ जाएगा डिवाइड में। यहाँ थर्टी प्लस इन दोनों को जब हम ऐड करते हैं तो eleven x equal to one twenty six by two. अब टू से कैंसिल आउट करेंगे इसको तो क्या आ जाएगा सिक्सटी थ्री। तो अब हमारे पास क्या है यहाँ equation thirty plus eleven x equal to sixty three. अब eleven x equal to sixty three minus thirty, ये माइनस क्यों है क्योंकि लेफ्ट साइड में जो थर्टी है वो है प्लस का, तो राइट साइड में हम इसको लिखेंगे माइनस में। इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आंसर क्या आ जाएगा थर्टी थ्री। देयरफॉर जो x है इलेवन एक्स इक्वल टू ये थर्टी थ्री है, x के साथ जो इलेवन है वो है मल्टीप्लाई में, तो राइट साइड में हम इसको लिखते हैं डिवाइड में। कैंसिल आउट करेंगे तो थ्री, और यूनिट हमारी किसमें है मीटर में, तो आंसर क्या आ जाएगा थ्री मीटर। और x को हमने क्या सपोज किया है हाइट, देयरफॉर जो हाइट है वो कितना आई है इसकी क्यूबॉइड की थ्री मीटर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है ninth question, Vishwas made a box twenty centimetre long, fifteen centimetre broad and ten centimetre high but without a lid. ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्टेटमेंट का, without a lid how much cardboard did he use for it. अब हमें इसका एरिया फाइंड आउट करना है विदाउट लिड, और ये फॉर्मूला मैंने आपको बताया हुआ है पहले ही। अब स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग लेंथ, ब्रेथ और हाइट ये है जो गिवन वो हमने राइट कर ली है। Area of cuboid without lid वो ये फॉर्मूला है length into breadth plus two H into L plus B. अब इनके प्लेस पे हमें वैल्यूज को पुट करना है। लेंथ और ब्रेथ के प्लेस पे twenty into fifteen plus two into height के प्लेस पे ten, length plus breadth twenty plus fifteen. इनको जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ थ्री हंड्रेड आ जाएगा प्लस इन दोनों को मल्टीप्लाई तो ट्वेंटी और इस ब्रैकेट में जब हम इनको ऐड करते हैं तो थर्टी फाइव, थ्री हंड्रेड प्लस इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो seven hundred equal to one thousand, और यूनिट हमारी सेंटीमीटर में है तो स्क्वायर सेंटीमीटर। तो ये हमारा फाइनल आंसर है नाइन्थ क्वेश्चन का।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है tenth question, Suman made a cardboard box in the form of a cube without lid. अब यहाँ क्यूब विदाउट लिड है, यानी एक साइड इसकी कम है क्यूब की, या तो टॉप या उसका bottom. If the total surface area of this box was 180 square centimetre, what are the dimensions of the box? अब हमें इसमें साइड फाइंड आउट करनी है क्योंकि क्यूब की जो लेंथ, ब्रेथ और हाइट है वो होती है सेम। विदाउट लिड है तो टोटल Surface area भी ये कौन सा हो जाएगा जो विदाउट लिड का होता है, मीनिंग इसमें 5 साइडें होंगी। तो उसके लिए अब area of cube without lid ये हमें गिवन है 180 स्क्वायर सेंटीमीटर। होता क्या है ये एरिया क्यूब का without lid 5 into side square equal to 180। अब 5 है मल्टीप्लाई में लेफ्ट साइड में, राइट साइड में हम इसको लिखते हैं डिवाइड में। 180 बाय 5, इनको कैंसिल आउट करेंगे तो 36, side square equal to 36। अब हमें 36 को लिखना है स्क्वायर की फॉर्म में, साइड स्क्वायर इक्वल टू 36 को हम राइट कर सकते हैं 6 स्क्वायर। यहां से जो साइड की वैल्यू आ जाएगी वो किसके इक्वल आएगी 6, और यूनिट हमारी सेंटीमीटर में है तो आंसर क्या आ जाएगा 6 सेंटीमीटर। तो अब जो फाइनल आंसर है टेंथ क्वेश्चन का वो क्या है 6 सेंटीमीटर। अब लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, eleventh question, a rectangular room of dimension, अब eight into six into three ये इसकी है length, breadth and height is to be painted if its cost rupees sixty per square metre, find the cost of painting the walls of the room. अब इसमें पूछा गया है इस स्टेटमेंट में हमें कॉस्ट फाइंड आउट करनी है painting the walls of the room. तो अब हम इसमें फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करना है एरिया ऑफ फोर वॉल्स का, जो स्टेटमेंट में हमसे पूछा गया है हम उसको ही फाइंड आउट करेंगे। तो अब स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग लेंथ, ब्रेथ और हाइट हमने सपोज कर ली है 8 मीटर, 6 मीटर एंड 3 मीटर। और एरिया ऑफ फोर वॉल्स ये किसके इक्वल है two H into L plus B. अब वैल्यू को पुट करते हैं, हाइट के प्लेस पे 3, लेंथ प्लस ब्रेथ 8 प्लस 6, इन दोनों को मल्टीप्लाई तो 6 और इनको हम ऐड करते हैं तो 14, 6 इंटू 14 84 स्क्वायर मीटर। तो ये तो एरिया आ गया है 4 वॉल्स का। अब जो पेंटिंग की कॉस्ट है 1 स्क्वायर मीटर में वो कितनी है 60।
Cost of painting in one square metre equal to rupees sixty. और अब हमें जो कॉस्ट फाइंड आउट करनी है वो कितने स्क्वायर मीटर के लिए करनी है, 84 स्क्वायर मीटर। देयरफॉर जो कॉस्ट है पेंटिंग की इन 84 स्क्वायर मीटर वो किसके इक्वल होगी, इस 60 को हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, 84 से। तो आंसर हमारा रुपीज में क्या आ जाएगा, 5040। तो ये हमारा फाइनल आंसर है इलेवेंथ क्वेश्चन का।